अगर आप रेगुलर वाले French toast खा खा कर बोर हो गए हैं तो आज की ये रेसिपी आप ही के लिए है। आज हम बनाएंगे नए तरीके से नए मज़े और नए टेस्ट वाले crispy French toast Bites. इनको आप एज ए स्नैक चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसके अलावा ब्रेकफास्ट या बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी ये एक बेस्ट ऑप्शन है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's Kitchen. चलिए स्टार्ट करेंगे रेसिपी। इसी के साथ साथ अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने छः white bread slices लिए हैं। आपको जितनी भी ज़रूरत हो आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इस रेसिपी के लिए ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अब इस तरह से हम एक ही साथ इन सारे ब्रेड स्लाइसेस के किनारों को रिमूव कर देंगे, लेकिन अगर आप ना करना चाहें तो आप किनारों के साथ ही ब्रेड का इस्तेमाल कर लें। किनारे रिमूव करने के बाद अब इस तरह से हम एक ब्रेड स्लाइस को चार पीसेस में काट लेंगे। छोटे बच्चों के लिए इस तरह से French toast को खाना और हैंडल करना ज़्यादा ईजी हो जाएगा। नेक्स्ट अब आप कोई भी इस तरह से milk chocolate ले लें, जो भी आपको ईजीली अवेलेबल हो। इसको इस तरह से पीसेस में काट लें। इसकी जगह पर आप चॉकलेट चिप्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम इस तरह से कोई भी प्लेन वाले cornflakes ले लेंगे और इनको हाथों से इस तरह से मोटा मोटा सा क्रश कर लेंगे। ब्रेड क्रम्स की तरह इनको बिल्कुल बारीक नहीं करना, थोड़ा सा मोटा रखेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर मैंने लिए हैं दो अंडे। इसमें शामिल करेंगे वन फोर्थ टी स्पून दालचीनी का पाउडर और दो से तीन खाने के चम्मच या अपने टेस्ट के मुताबिक brown sugar या white sugar, जो भी आप ऐड करना चाहें आप कर सकते हैं। बीट करके इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से कंबाइन कर लेंगे। इसके अलावा इसमें हमने दूध भी शामिल नहीं करना, क्योंकि अगर आप इसमें दूध शामिल कर देंगे तो आपके French toast क्रिस्पी नहीं रहेंगे बल्कि सॉगी हो जाएंगे। नेक्स्ट हम इस तरह से एक ब्रेड स्लाइस लेंगे और इसके ऊपर चॉकलेट का एक पीस रखेंगे और दूसरे ब्रेड स्लाइस से चॉकलेट को कवर करके हल्का सा प्रेस कर देंगे, लेकिन ज़्यादा प्रेस आपने इसको नहीं करना वरना इसकी शेप ख़राब हो जाएगी। और इसी तरह से इन सभी में हम चॉकलेट की फिलिंग कर लेंगे। अब सबसे पहले इसके ऊपर अच्छे से अंडे वाले मिक्सचर की कोटिंग करनी है। इस तरह से हर तरफ अंडा लगाना है। अंडा लगाने के बाद अब जो हमने cornflakes क्रश किए थे वो इसके ऊपर लगाएंगे। बहुत अच्छे से चारों तरफ इसकी कोटिंग करनी है। इसके बाद थोड़ा सा इसकी शेप को भी सेट कर देंगे ताकि ये बिल्कुल स्क्वायर क्यूब की तरह लगे। अब इसको हमने थोड़े से तेज़ गर्म ऑयल में fry करना है, क्योंकि अगर आप इसको हल्के गर्म ऑयल में शामिल करेंगे तो इसमें ऑयल भर जाएगा। लेकिन ऑयल का टेम्परेचर इतना ज़्यादा तेज़ गर्म भी ना हो कि ऑयल में जाते ही इसके ऊपर कलर आ जाए। देखें, इस तरह से ऑयल के टेम्परेचर को बैलेंस करके रखें ताकि इनके ऊपर एक जैसा इवन कलर आए और इनमें ऑयल भी ना भरे।
ऑयल में से निकाल कर पहले इसको थोड़ी देर के लिए टिश्यू पेपर पर रखें ताकि एक्स्ट्रा ऑयल को टिश्यू पेपर एब्जॉर्ब कर ले और फिर इसको सर्व करें। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आएंगे क्योंकि इसमें हमने चॉकलेट की फिलिंग की है। और जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आप इसको एज ए स्नैक या ब्रेकफास्ट में भी सर्व कर सकते हैं, बहुत सारी ऑप्शंस हैं। तो कैसी लगी आपको ये आज की रेसिपी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।